नमस्कार दोस्तों, राधे राधे सभी को, सभी का स्वागत है आज फिर से एक बहुत इंपॉर्टेंट सेशन के लिए। ठीक है, तो सबसे पहले मैं ये क्लियर कर देता हूँ कि आज का जो सेशन है वो मोनेटाइज नहीं रहेगा, किसी प्रकार के आपको कोई एड्स नहीं दिखेंगे, जिससे कि बच्चे ये ना बोल पाए कि सर आप तो हमारी जो प्रॉब्लम है, हमारे जो इश्यूज या फिर हमारा जो बेसिकली बोला जाए जो दुख है उसका फ़ायदा उठा के सर आप व्यूज़ ले रहे हो, आप पैसे कमा रहे हो, तो इसको अपने मोनेटाइज नहीं करेंगे, इसमें कोई एड्स नहीं आएंगे। तो इसमें अपने तीन पार्ट में बात करेंगे और सीधी बात करेंगे, इधर उधर अपने घूमेंगे नहीं। ठीक है, तो वीडियो एंड तक देखिएगा। स्पीड आप चाहे तो इंक्रीज कर लीजिएगा, 1.5x पे कर लो चाहे 1.25x पे कर लो, जो भी आपके सहूलियत के अनुसार है। तीन पार्ट्स में बात करेंगे। सबसे पहला पार्ट कि ये वीडियो क्यों बनाना पड़ रहा है मेरे को। दूसरा पार्ट, ये जो टाइटल है Failed Again, क्या डिफाइन करता है, ये किस सिचुएशन को डिफाइन कर रहा है, उसके बारे में बात करेंगे। और तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट कि इससे कैसे निकला जाए और बेसिकली सोल्यूशन क्या है। ठीक है जी, तो सबसे पहले पार्ट की अपने बात करेंगे। सबसे पहला पार्ट है कि वीडियो क्यों बनाना पड़ रहा है। अभी ibps po mains का रिजल्ट आया, I think कल ibps po mains का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया एक लंबे वेट के बाद। बहुत सारे बच्चे ibps po mains के लिए सेट किए थे, मतलब पिछले साल अपने जितने भी मेंस के एग्जाम हुए, अभी sbi clerk mains बाकी है, उसको छोड़ के जितने भी मेंस आप देखेंगे इतने बच्चे और किसी भी मेंस एग्जाम में नहीं बैठे जितने ibps po mains में बैठे। रेशियो इन्होंने ज्यादा लिया, तो बहुत सारे बच्चों को मौका मिला ibps po mains में बैठने का। और एग्जाम के साथ ही एक इनहेरेंट जो एक एक्सपेक्टेशन बन जाती है कि शायद हमारा क्लियर हो जाएगा, इररेस्पेक्टिव कि पेपर अच्छा गया हो, खराब गया हो, ठीक गया हो, बहुत ठीक गया हो, कम अच्छा ज्यादा अच्छा, बनी जाती है एज ए ह्यूमन। तो वो एक्सपेक्टेशन हमारी भी बनी है सर। एक इन्होंने वेट काफी लंबा कर दिया था, दो महीने तीन महीने तक का टाइम ले लिया, तो वो इंतजार भी बड़ा था। और इंतजार के बाद जो हमें मिला वो हमारे फेवर में नहीं था, मतलब सेलेक्ट नहीं हो पाए सर। मेंस का जो फेज है हम क्लियर करके इंटरव्यू के लिए नहीं सेलेक्ट हो पाए। ना होने के बाद बहुत सारे बच्चों का टेलीग्राम पे और यूट्यूब पे मेरे पास मैसेजेस आए। मैसेजेस कुछ नॉर्मल वैसे थे कि सर डिसअपॉइंटेड, कुछ ऐसे थे कि सर एक्सपेक्टेड था, आ, पेपर अच्छा नहीं गया था तो कैसे अच्छा एक्सपेक्ट कर सकते थे। कई प्रैक्टिकल भी थे पर ज़्यादातर थोड़े इमोशनल मैसेजेस थे और कई थोड़े से ज़्यादा इमोशनल थे कि सर बड़ा demotivated, फोर इयर्स कंप्लीट होने को आ रहे हैं, 2024 भी स्टार्ट हो गया, 2020 में स्टार्ट की थी सर प्रिपरेशन, 2021 में सर की थी, 2019 में की थी। तो काफ़ी मेरे को भी पढ़ के ख़राब लगता ही है यार, किसको अच्छा लगता है, और अब आपके खुद के स्टूडेंट्स ऐसे मैसेज करें तो डबल ख़राब लगता है। तो इस तरह के मैसेजेस आए।
और उन पे क्लैरिटी देना, उनको एक आगे का मेरी तरफ से गाइडेंस तो नहीं बोलूँगा मैं, बट मेरा जो एक्सपीरियंस अभी तक रहा है बच्चों को पढ़ाने का, खुद का जो एक्सपीरियंस रहा है वो आपके साथ ऑनेस्टली शेयर करने के लिए ये वीडियो बनाया जा रहा है। तो ये तो था पहला पार्ट कि ये वीडियो क्यों बनाया जा रहा है। दूसरा पार्ट, इस टॉपिक या इस वीडियो का जो टाइटल है वो Failed Again क्यों रखा गया है, इसका सीन है, इसका क्या सीन है। देखिए यार, ये आपका ibps po mains तक ही सीमित नहीं है। ibps po mains में क्लियर नहीं हुए सिर्फ इसलिए अपने इतने डिसअपॉइंटेड नहीं है। डिसअपॉइंट होने के और भी मल्टीपल रीजन है। आरआरबी में भी सर सेलेक्ट नहीं हो पाए, एसबीआई पीओ प्री भी क्लियर नहीं कर पाए, और इसके अलावा भी 2023-24 का जो सत्र था, जो सेशन था, उसमें जो bank exams हुए, एसबीआई क्लर्क को छोड़ के, जिसका अभी प्री का रिजल्ट नहीं आया, उसको छोड़ के बाकी किसी एग्जाम में बहुत अच्छा कर नहीं पाए। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो आईबीपीएस क्लर्क का वेट कर रहे हैं, ऑल्दो बट एक्सपेक्टेशन अब उनकी उसको भी सोच के थोड़ी सी डाउटफुल हो गई या फिर थोड़ा नेगेटिव साइड पे चली गई है कि यार कोई भी नहीं हुआ तो ये क्यों होगा, है ना। तो उस तरीके से आ, देखा जाए तो Failed Again का टॉपिक वहीं से आता है कि सर 2023-24 का जो आ, सत्र था वो भी ऐसे ही निकल गया जैसे पिछला साल निकला था, उससे पिछला निकला था, और कईयों को तो तीन तीन चार चार साल हो चुके। तो वो जो लगातार जो डिफीट मिल रही है, वो जो लगातार हार मिल रही है ना, उसने मनोबल को बिल्कुल गिरा दिया है। उसने जो हमारा जो आत्मविश्वास है खुद की मेहनत पे, उसको बिल्कुल बॉटम पे लाके, बॉटम क्या अंडरग्राउंड चला गया है सर। बिल्कुल कॉन्फिडेंस नहीं आ पा रहा है कि क्या होगा क्या नहीं होगा आगे। अभी है ऑल्दो आईबीपीएस क्लर्क के कुछ बच्चों का रिजल्ट बाकी भी है, आईबीपीएस क्लर्क का फाइनल रिजल्ट, कुछ बच्चों का एसबीआई क्लर्क कुछ नहीं, ज्यादातर बच्चों ने एसबीआई क्लर्क का फॉर्म भर रखा है, प्री का एग्जाम भी दे रखा है और अच्छा भी हुआ है बहुत सारे बच्चों का। तो मोस्ट प्रोबेबली वो मेंस के लिए फाइट करेंगे, तो वो भी जंग अभी बाकी है। अभी ऐसा नहीं कि सीधा अपने 2024 के लिए सोच रहे हैं, तो वो भी बाकी है, उसको लेके भी है कि सर अब उसके लिए पढ़ाई नहीं हो पा रही, बिल्कुल रूटीन बिल्कुल बिल्कुल खत्म हो चुका है सर, किसी तरह का कोई रूटीन ही नहीं फॉलो किया जा रहा है, एनर्जी लेवल इतना ज़्यादा डाउन हो चुका है, इतना ज़्यादा एनर्जी इतना ज़्यादा नेगेटिव हो चुकी है कि अब वो आ ही नहीं पा रही सर किसी भी तरह से, कोई वो मतलब वो डिसिप्लिन ही नहीं आ पा रहा, वो बिल्कुल खुद को उठा ही नहीं पा रहे हैं सर। इसीलिए वो Failed Again वाला है जो टाइटल रखा गया है कि एक और हार मिल गई और इसी के साथ अपना ये करंट सिचुएशन में अपने, ठीक है जी। और तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट कि सर फिर इसका अब सोल्यूशन क्या है, इससे कैसे निकले, और दूसरी बात इससे निकलना क्यों जरूरी है, तो इसके बारे में आप अच्छे से सुनिएगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है।
देखिए गाइस, सबकी सिचुएशन अलग होती है, कुछ को एक साल हुए हैं, कुछ को दो साल हुए, कुछ को ज़्यादा साल हो चुके हैं, कुछ का ऐसा है कि सर ठीक है अफोर्ड कर सकते हैं, या फिर कुछ का ऐसा है कि सर करेंगे तो सिर्फ ये करेंगे। बट ऐसे भी बच्चे ज़रूर रहेंगे जिनको मुझे ऐसा लगता है कि आपको अपनी सिचुएशन री इवेलुएट करनी चाहिए। क्या यही है करना हमारे लिए ज़रूरी जीवन में? मतलब बैंकर बनना ही सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आप अपनी खुद की सिचुएशन भी सोचिए। लेकिन मेरे लिए तो बेस्ट क्या है कि आप लोग सभी चाहे फेल हो चाहे पास हो, बस बैंक की तैयारी करते रहो और मेरी वीडियोस देखो, मेरे कोर्सेज खरीदो। तो मेरे लिए फाइनेंशियली तो वो अच्छा है, बट वो सिर्फ अपना जो रिलेशन है एक स्टूडेंट टीचर का वो फाइनेंस तक ही लिमिटेड नहीं है। नहीं तो फिर मैं एक बिजनेसमैन बन के ही रह जाऊंगा, है ना, एक बनिया बन के ही रह जाऊंगा, पर अपना रिलेशन डिफरेंट है। तो मैं आपको ऑनेस्टली, और मैं बाकी बच्चों से भी जब पर्सनली बात कर रहा हूँ उनको भी मैं ये कहता हूँ कि आप उस मोल्ड में फंस के मत रह जाओ कि मैं स्टूडेंट हूँ, मैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने वाला हूँ तो मैं सिर्फ यहीं तक ही सीमित रहूंगा। नहीं, आपको इस बबल से बाहर निकल के एक रियलिस्टिक इवेल्युएशन आपको करनी चाहिए अपनी सिचुएशन की, एक बार ये एग्जाम देने के बाद, क्योंकि अभी आपका sbi clerk का भी बचा है, बट उसको करने के बाद आपको देनी चाहिए कि यार क्या मेरे पास यही मेरे लिए करना सबसे जरूरी है और ये मैं क्यों कर रहा हूं, ये भी आपको खुद से पूछना चाहिए। पैशन तो है नहीं किसी का बैंकर बनना, मैं तो नहीं जानता, कोई रेयर ही कोई बहुत कम जने हो तो, बस ज्यादातर तो वो होता है कि सर उससे जो एक सेफ्टी नेट मिलती है, गवर्नमेंट एग्जाम, गवर्नमेंट जॉब की एक जो सिक्योरिटी नेट मिलती है, दूसरा एक सोशल एक जो रेस्पेक्ट एक स्टेटस मिलता है, फाइनेंशियली अच्छा बैंक्स जो स्पेशली पीओस के लिए अच्छा प्रोवाइड करता है, तो ये सारी सिचुएशन। अब ये है कि ये नहीं मिल रहा तो अगर इतने तक ही है तो कोई और जो अपनी स्ट्रीम में आपने किसी में ग्रेजुएशन किया है जिसमें आपको प्राइवेट जॉब मिल सकता है या अदर जॉब्स के, क्या उनको एक्सप्लोर करना चाहिए? तो ये भी एक रियलिस्टिक डिस्कशन आपकी खुद के साथ होनी चाहिए, बट अभी नहीं, वो आप करेंगे sbi clerk pre का एक बार रिजल्ट आने दो, ठीक है। अगर मैं तो चाहता हूं कि सबका सिलेक्शन हो, अगर सिलेक्शन होता है तो वो मेंस का एग्जाम देने दो उसके बाद, ठीक है जी। ये एक पॉइंट जो अलग से। अब जो बच्चे ने सोच रखा है कि नहीं सर हम तो करके दिखाएंगे, हार नहीं मानेंगे, हम करेंगे, हम लगे रहेंगे, तो उन बच्चों के लिए मैं कहूंगा सबसे पहले तो आपने जितने भी एग्जाम दिए उन सभी एग्जाम में खुद से एक ऑनेस्ट सवाल जरूर पूछना कि क्या यार मेरा एग्जाम अच्छा हुआ था। जैसे ibps po mains for example, ये आपको पता होना चाहिए कि बहुत सारे बच्चों को बुलाया गया था, मतलब जो रेशियो हमेशा रहता है बाकी एग्जाम्स में उससे ज्यादा रेशियो में लोगों को बुलाया गया था। इसका मतलब काफी सारे बच्चे इसमें से निकलने वाले हैं, क्योंकि ibps po की वैकेंसी कोई बहुत ज्यादा वैकेंसीज नहीं होती है, इसमें से काफी सारे बच्चों को ये निकाल देंगे। इसका मतलब पेपर अपने को करना पड़ेगा अच्छा। क्या आप लोगों ने अच्छा पेपर किया था, या फिर आपने कि सर बाउंड्री पे है, इधर भी जा सकते हैं उधर भी जा सकते हैं। अगर आपने पेपर ऐसा दिया था जिसमें आप बाउंड्री पे थे कि सर हो भी सकता है शायद शायद ना भी हो, थोड़ा सा इधर गलत थोड़ा उधर गलत हो जाए तो इधर भी गुड़क सकते हैं, थोड़ा ज्यादा सही हो जाए तो इधर, अगर बाउंड्री की सिचुएशन है तो वो मैं आपको मैं बता देता हूँ, मेंस में स्पेशली हमेशा यही होगा कि बच्चे सिलेक्ट नहीं होते। मेंस का उन बच्चों का क्लियर होता है जिनको पता होता है कि हाँ यार रिलेटिवली जब अपने पता चलता है कि यार ये अटेम्प्ट है, ये है, वो है, इतना किया उतना किया, अपने खुद की एक्यूरेसी का पता करते हुए कि हाँ यार रिलेटिवली अपने ने पेपर अच्छा कर दिया है। जब ये फीलिंग आ जाए तब आप रियल रियल कंटेंडर बनते हैं कि हाँ यार मैं मेंस क्लियर करने वाला, नहीं तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स आप एग्जाम क्लियर नहीं करोगे। तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए आपको अपनी प्रिपरेशन बेटर करनी है। आप अपनी तैयारी अच्छी करिए बेहतर, आप मॉक्स में अपना परफॉर्मेंस बेटर कीजिए, आप अपनी कंसिस्टेंसी को बेटर कीजिए, आप अपने नंबर ऑफ स्टडी आवर्स को इंक्रीज कीजिए। तो ये सारे जो पॉइंट्स हैं उसके लिए, जिसके लिए एक अलग ही सेपरेट वीडियो होगा, उसके बारे में मैं बात करने लग जाऊंगा तो वीडियो बहुत बड़ा बन जाएगा। तो वो सारी चीजें आपको करनी है। और आपको अगर लगता है कि हाँ सर ये सारी चीजें तो मैं करता हूं या करती हूं और फिर भी मेरा सिलेक्शन नहीं हो रहा, वो बात तो मैं मानने के लिए तैयार नहीं। फिर आप अपने आप से पूरी तरीके से ऑनेस्ट नहीं है। अगर आप सर मैंने प्रिपरेशन भी अच्छे से की, मेरी कंसिस्टेंसी भी अच्छी थी, मैंने स्टडी आवर्स भी काफ़ी थे मेरे, आ, मेरे मॉक्स में भी बहुत अच्छे नंबर आ रहे थे, और उसके बाद भी कोई भी पेपर आपसे क्लियर नहीं हो पाया, कोई भी पेपर आपसे नहीं निकला, ये तो बहुत ही कोई रेयर की रेयर सिचुएशन आ जाए, तो मोस्ट ऑफ द लोगों के साथ ऐसा नहीं होता है। तो वो ऑनेस्टली ये सवाल आपको खुद से पूछने पड़ेंगे और इन पे काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक पॉइंट हो जाता है। इसमें दूसरा पॉइंट ये हो जाता है कि भाई sbi clerk mains का एग्जाम भी बाकी है, और मैंने बार-बार अलग-अलग वीडियोस के थ्रू बताया कि ये आप लोगों के लिए सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी होने वाली है। मेरा पर्सनली ऐसे मानना है कि बहुत सारे बच्चे जिनका कहीं भी नहीं हुआ, सर ना आरआरबी हुआ, ना ibps पीओ, एसबीआई पीओ, ibps मान लेते हैं क्लर्क भी ना हो, फिर भी बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो एसबीआई क्लर्क बनेंगे। उसका कारण एसबीआई क्लर्क की टाइमिंग, इस टाइम पे और कोई भी एग्जाम नहीं बचा है, बाकी सारे मेंस एग्जाम हो चुके हैं, रिजल्ट्स आ चुके हैं, बच्चों के जो प्रायोरिटी जो फोकस है वो बदल चुकी है। बहुत सारे बच्चों का ऑलरेडी सिलेक्शन भी हो चुका है, बहुत सारों का इंटरव्यू का टाइम चल रहा है। तो ये जो sbi clerk mains है, प्रायोरिटी में उनके लिए वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहा, बट जिनका नहीं हुआ है उनके लिए वो सबसे इंपॉर्टेंट बन चुका है। तो उसी तरीके से अगर आप प्रिपरेशन देके, अगर प्रिपरेशन करके एग्जाम देंगे ना, तो आप वो एग्जाम क्लियर कर लोगे यार। इंटरव्यू का फेज उसमें है नहीं, साथ ही साथ एड ऑन ये है कि मेन लिस्ट में नहीं भी होता है तो बाद में दो से तीन ये वेट लिस्ट निकालते हैं, हो जाता है कि यार एक दो मार्क्स से रह के फिर भी अपने फाइनल जॉब आने वाले 2024 के आने वाले महीनों में जब जब वेट लिस्ट निकले उसमें क्लियर हो सकता है। मतलब अपने वेट लिस्ट का क्यों सोचे, बट मैं आपको एक पर्सपेक्टिव दे रहा हूँ।
कि हमारे लिए कितनी ज्यादा पॉजिटिव सिचुएशन है सिलेक्शन वाइज, है ना। तो इन बातों को अगर आप इमोशन को साइड रखें, इमोशनल रहेंगे तो बार-बार वो सारी चीजें सोचेंगे, दो साल हो गए, तीन साल हो गए, मम्मी की उम्मीदें, पापा की उम्मीदें, खुद की अपने आप से उम्मीदें, दोस्तों के साथ जो बैठते थे दोस्तों का सिलेक्शन हो जाना, ये सारी चीजें सोचेंगे। उनको सोच सोच के और ज्यादा बड़े गड्ढे में आप खुद के लिए खोद खोद के जाते रहेंगे, जिससे निकलना और मुश्किल हो जाएगा। इमोशंस को आप साइड रखिए, प्रैक्टिकली सोचिए, सिचुएशन है कैसे सॉल्व की जाए, ऐसे सॉल्व की जाए। sbi clerk mains है, ऐसा नहीं आपकी तैयारी एकदम बेकार है, है ना, अच्छी पढ़ाई कर रहे हैं आप, पिछले कई समय से आपने कोई मेंस नहीं दिया, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं इस टाइम में आपने पढ़ के अपनी मेंस की प्रिपरेशन को और मजबूत बना लिया। अब बचे हुए समय में उसको और ऊपर वाले लेवल पे लेके जाना है, जम के पढ़ाई करें, मॉक्स का बढ़िया एनालिसिस करें, मॉक्स में नंबर कम आ रहे हैं तो परेशान ना होते हुए, परेशान ना होते हुए उसको उस तरीके से देखें कि यार कहां पर मेरे साथ इश्यू है, मैं उस पर काम करके उसको बेहतर कर सकता हूं। याद रखिए जो बच्चे सेलेक्ट होते हैं वो भी इंसान ही, आप लोगों की तरह ही वो स्टूडेंट्स है नॉर्मल, कोई बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टूडेंट नहीं होते बैंक एग्जाम कैटेगरी में, एवरेज अबव एवरेज स्टूडेंट्स ही होते हैं ज्यादातर, एवरेज अबव एवरेज स्टूडेंट्स ही होते हैं। और उनका सिलेक्शन इसलिए होता है क्योंकि वो चीजों को सही तरीके से, सिस्टमैटिक तरीके से करते हैं और अपनी प्रिपरेशन में कंसिस्टेंट रहते हैं और हमेशा इस माइंडसेट के साथ रहते हैं कि मेरे को अपनी चीजें बेहतर से बेहतर करती जानी, मतलब हमेशा अपनी गलतियों को ढूंढने की आदत डालो और उनको फेस करो और फिर देन उसके इंप्रूवमेंट पे वर्क करो। ये अगर आप sbi clerk mains के लिए करेंगे तो जैसे मैंने कहा बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है यार, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। ये जो इतने सारे जो फेलियर्स थे पिछले तीन साल के सर, इतने सारे एग्जाम्स के कोई तीस पैंतीस फेलियर्स मान लेते हैं अपने, इससे ज्यादा तो क्या होंगे, तीस पैंतीस तक भी मान लेते हैं, बट वो तीस पैंतीस भी एकदम मीठे लगेंगे जब वो एक सक्सेस मिलेगा। तो फिर वो सारा टाइम ऐसे सोचते हुए हंसी आएगी, अंदर से एक खुशी मिलेगी। फिर जो सक्सेस जो मिलेगा ना, वो जो जितना भी कड़वापन मिला है उन फेलियर्स का, वो सब मिठास में बदल जाएगा, वो जुड़ जाएगा, वो जुड़ के वो सक्सेस इतना ज्यादा मीठा लगेगा, इतना ज्यादा अच्छा लगेगा आपको, वो फीलिंग आप बता ही नहीं पाओगे।
तो वो सब मत सोचो, अभी क्या करना है वो सोचो। जो जो सजेशंस दिए हैं उन पे काम करो, ठीक है। एसबीआई क्लर्क हमारे लिए बहुत बहुत जरूरी है, ठीक है जी। तो उस पर पूरी तरह फोकस रखो। बाकी और भी मैंने दो तीन चीजें बताई, उन पे जब एक्ट करने का समय आएगा उस टाइम आप सोचिएगा, वो डिस्कशन कीजिएगा, ठीक है। बाकी आजकल बैंक एग्जाम कैटेगरीज में कंपटीशन बहुत टफ हो चुका है। जो इंसान बोलता है कि यार बैंक एग्जाम में सिलेक्शन मुश्किल नहीं होता, गलत बोलता है, मुश्किल होता है। तीन चार पाँच साल पहले इजी हो, होता था या फिर थोड़ा ठीक ठाक पढ़ के भी हो जाता था, अब वो सिचुएशन नहीं, अब बहुत अच्छा करना पड़ता है तो सिलेक्शन होता है। कंपटीशन बहुत टफ है, अब बहुत सारे अच्छे बच्चे, इवन एसएससी के भी बहुत सारे स्टूडेंट्स बैंक कैटेगरीज में आ चुके हैं जो खूब मेहनत करते हैं आपके साथ ही, ठीक है। वैकेंसीज कम होती जा रही हैं, कोई बहुत खास वैकेंसीज भी नहीं आती, तो चीज़ें और टफ हो जाती है। तो भाई करना तो अच्छा पड़ेगा ही, तो ही सिलेक्शन होगा। मुश्किल तो है, बट मुश्किल चीज़ें होती है यार, मुश्किल चीज़ें होती है दुनिया में, मतलब लोग अचीव करते हैं मुश्किल चीज़ों को, मुश्किल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। बहुत मुश्किल नहीं है, मुश्किल है, का किया जा सकता है मेहनत के साथ, एक सिस्टमैटिक प्रोसेस के साथ, एक सिस्टमैटिक अप्रोच के साथ चीज़ें अचीव की जा सकती हैं और बिल्कुल आप करोगे, है ना। बस इसी विश्वास के साथ आगे बढ़ना है। अभी हमारी लड़ाई खत्म नहीं हुई है तेईस चौबीस के लिए, तो अभी से हथियार गिरा के नहीं बैठना है। एक और जंग अपने हार गए, बट अभी भी जो सबसे इंपॉर्टेंट जो, जो सबसे इंपॉर्टेंट जो राउंड है वो अभी बाकी, बाकी है एसबीआई क्लर्क वाला। वो जीत गए तो पूरी की पूरी लड़ाई जीत जाएंगे अपने, है ना। तो ये बात याद रखना। और सेशन पसंद आया हो तो लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। एसबीआई क्लर्क के ऑलरेडी अपने मेंस के मॉड्यूल्स चल रहे हैं, साढ़े छह बजे क्लासेस रहती है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, यूट्यूब पे आप कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो जितने बच्चे भी जुड़े सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।